धीर वीर गंभीर karna था युद्ध नीति का ज्ञानी, वीर न उसके जैसा कोई न उसके जैसा दानी। तीर चलाता बिजली सा वो शस्त्रों का अभ्यासी, वाणी से शास्त्रार्थ करे तो लगता था सन्यासी। आसमान तक शोर मचाए विजय धनुष टंकार, सारे तीर karna के सीधा गिरते सागर पार। ज्ञान का ना ही बल का करता तनिक भी वो घमंड, क्षण भर में कर देता था दुश्मन के वो खंड। रण कौशल में उसके जैसा जग में कोई नहीं था, दुनिया के लाखों प्रश्नों का उत्तर सिर्फ वही था। रणथल का आभूषण था वो धरती का सम्मान, पन्नों में इतिहास के वो है वीरों की पहचान। जब karna चला सम्रांगण में अर्जुन का तेज परखने, तीरों पे जब तीर चले फिर पांडव लगे तड़पने। कुरुक्षेत्र में स्वाद युद्ध का चखने और चखाने, अंगराज राधेय चला अब रण कौशल दिखलाने। महावीर जब रथ पर चढ़कर समर भूमि में आया, पांडव सेना पर घिर आई भय की काली छाया। भागो भागो प्राण बचाओ हर कोई चिल्लाया, माधव के अतिरिक्त न समझा कोई karna की माया। केशव बोले सुनो पार्थ तुम समय न व्यर्थ गवाओ, विजय चाहते हो तो पहले अपने बाण चलाओ। दुर्योधन आया है करने मानवता का मर्दन, किंतु karna की मुट्ठी में है मृत्यु की भी गर्दन। karna खड़ा है दुर्योधन के प्रति कर्तव्य निभाने, युद्ध भूमि में दानवीर आया है कर्ज चुकाने। सूत पुत्र ये सूर्यवीर अब किंचित नहीं झुकेगा, इसके विजय धनुष का बाणों का अब हमला नहीं रुकेगा। अग्निकुंड में घी समान वो युद्ध भस्म कर देगा, जीत ताज का दुर्योधन के मस्तक पर रख देगा। कौन्तेय ने प्रत्यंचा पर जो ही बाण चढ़ाया, शेर सक्रोधित सूर्यपुत्र को अपने सम्मुख पाया। अर्जुन बोला सूत पुत्र मैं तेरे प्राण हरूंगा, धर्मराज के चरणों में गौरव का ताज धरूंगा। पांचाली के आंखों में अब आंसू नहीं रहेंगे, अभिमन्यु के आज हत्यारे जीवित नहीं बचेंगे। शांत होगी वो आग लगी थी लक्षागृह के आंगन में, सिर्फ रक्त से आग बुझेगी धधक रही जो आंखों में। अर्जुन की बातों को सुनकर अंगराज ये बोला, मैंने जिसको योद्धा समझा निकला बालक भोला। वीर पुरुष यूं शब्दों से लोगों को नहीं डराते, योद्धा अपने पौरुष का यू गौरव नहीं गिराते। सच्चे योद्धा शब्द त्याग कर शस्त्र से बातें करते हैं, भुजदंडों के दम पे ही वो दुनिया का दम हरते हैं। युद्ध भूमि में परखा जाता रण कौशल है सारा, सम्रांगण ही तय करता है कौन काल से हारा। लगे बाण पे बाण बरसने युद्ध हुआ तब भीषण, राह पतन की लेकर आया मृत्यु वाला सीजन। आसमान में विद्युत जैसे बादल लगे कड़कने, दोनों वीरों के भीतर की ज्वाला लगी भड़कने। रणभूमि से दूर नगर के नर नारी चिल्लाए, कुरुक्षेत्र की महाप्रलय से ईश्वर आज बचाए। तभी karna के रथ का पहिया दलदल में था आया, बलशाली अश्वों ने अपना पूरा जोर लगाया, लेकिन karna की किस्मत में कुछ भी स्वीकार नहीं था। पहिया बाहर फिर भी आ ना सका, अब तक धसा वही था। धनुष रखा तब karna निहत्था रथ के नीचे आया, अर्जुन ने भी बाण रोक क्षत्रिय धर्म था निभाया, लेकिन कृष्ण भी वहीं खड़े थे। उसी वक्त वो बोले, अर्जुन के मन में फिर कैसे रोप रहे वो शोले। परशुराम का दिया हुआ अभिशाप व्यर्थ न जाए, कर्ण की वो ब्रह्मास्त्र की विद्या कैसे दिए भुलाए। युद्ध भूमि में ऊंच नीच तुम अर्जुन नहीं बिचारो, सूर्यपुत्र की छाती पे अब अंतिम बाण उतारो, सूर्यपुत्र की छाती पर अब अंतिम बाण उतारो। माधव के वचनों को सुनकर अर्जुन कुछ सकुचाया, दिव्य शक्तियों को आमंत्रित कर गांडीव उठाया। शस्त्रहीन पर लक्ष्य साध कर अर्जुन ने शरण छोड़ा, तीर मार कर विजय रथ को ऐसे कैसे मोड़ा। मिली पराजय किंतु कर्ण ने जय को गले लगाया, रवि का बेटा देह त्याग कर रवि में पुनः समाया। दानशीलता का दानी से हुआ आज अतिरेक, देह दान कर किया कर्ण ने मृत्यु का अभिषेक। ज्ञानी दानी वीर धुरंधर विदा हुआ था आज, धर्मराज के सर पर आया कुल का रक्तिम ताज, धर्मराज के सर पर आया कुल का रक्तिम ताज, <laughs> कुल का रक्तिम ताज। और इसी के साथ this was Abby viral signing off.